हेलो गाईज स्वागत है आप सभी का दिराज क्लासिस के यूटूब चैनल पर और आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं अपने 15 इंपोर्टेंट कोशन आर्टिकल्स एंड डिटर्मिनर्स के ऊपर आज के सारे वो कोशन रहेंगे जो आपके किसी ना किसी एक्जैम मे पूछे गए हैं अभी हम आपको प्रिप्रेशन करा रहे हैं इंग्लिश की इंग्लिश में भी आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी होती है जैसा कि मैं कहता हूँ आपको मैट्स में प्रैक्टिस करनी होती है क्योंकि मैट्स में क्या है बहुत सारे रूल्स होते हैं इसी तो थूरू कोशन हम समझते हैं बिना किसी देरी के करते हैं अपने कोशन को डिसकस फर्स्ट कोशन आपसे पूछते हैं डेश में क्या आर्टिकल आएगा आपको बताना है ए एन द या फिर नो आर्टिकल तो ज़रा प्रिवे इसली जो आपके रूल मैंने आपको बताय थे वो रिमाइंड कीजे मैंने आपसे कहा था कि कही पर अगर सूपर लेटिव डिग्री आती है तो उससे पहले क्या इस्तमाल होगा उससे पहले द का इस्तमाल किया जाएगा ठीक है तो यहाँ पे जो इसका correct answer है वो है आपका option C which is the longest river in India और हाँ superlative degree को भी समझ लीजिए यह क्या होती है तीन तरह की डिग्रिया होती है हमारी एक तो positive, comparative और superlative जैसे हम कहते हैं न fast, faster और fastest ठीक है तो fastest क्या है आपकी superlative degree है superlative degree से पहले आप द का इस्तमाल करेंगे ठीक है चलिए चलते हैं अपने next question second question पे second question आपसे पूछते है Russia is dash great country Russia is dash great country क्या आएगा यहां पे a, n, the या फिर no article तो देखें यह है आपका noun ठीक है और noun से पहले क्या है आपका adjective ठीक है country है country कैसी है great है तो यह आपका एक adjective है तो adjective plus noun इसकी मैंने आपको एक condition बताई थी कि इससे पहले क्या इस्तमाल होगा या तो a इस्तमाल होगा या फिर आपका n इस्तमाल होगा और यह किस के accordingly होगा इस जी के according ठीक है इसकी जो sound है तो great गर की sound है तो अगर गर की है तो यह है आपका एक consonant है वियंजन है ठीक है तो वियंजन से पहले क्या इस्तमाल करते है हम a तो correct sentence क्या होगा यहां पे Russia is a great country ठीक है सलते हैं अपने थर्ड कोशन थर्ड कोशन आपसे पूछते हैं सुहाना इस डैश फुलिश गर्ल बट श्वेता इस डैश इंटेलिजन गर्ल तो अभी जो प्रीवेस रूलता वही यहां पे अप्लाई हो रहा है फुलिश क्या है आपका एक adjective है और गर्ल आपका एक नाउन है तो adjective plus noun यहां पर भी चेक कीजिए intelligent आपका एक adjective है और आपका girl एक noun है adjective plus noun तो बैस यहां पे जो adjective के first letter की sound है उसके accordingly चेक कीजिए foolish फो की sound आ रही है फो है आपका एक consonant और consonant है तो यहां पे क्या आएगा a आएगा श्वेता is dash intelligent girl intelligent e की sound है e क्या है आपका एक vowel है और अगर vowel है तो क्या आएगा यहां पे n आएगा तो sentence को चेक कीजिए suhana is a foolish girl but shweta is an intelligent girl a और n a और n कहां पे है option b में तो यहां पे option b सही हो जाएगा ठीक है चलिए चलते हैं अपने next question fourth question पे fourth question आप से पूछते है dash book you gave me is very interesting ठीक है dash book you gave me is very interesting अब देखे बुक है आपका noun और noun कैसा है आपका singular countable noun है ठीक है तो यहां पे a भी आ सकता है n भी आ सकता है और the भी आ सकता है a और n indefinite article है और the क्या है आपका एक definite article है ठीक है यानि कि जब किसी noun की position definite होती है तो देखे यहां पे book तो दिया है लेकिन book के साथ कुछ extra information भी दी है तो जब कुछ extra information दी हो तो वहां पर आंखThis आप the का इस्तमाल करेंगे, ठीक है, the book you gave me is very interesting, यानि कि जो book तुमने मुझे दी थी, वो काफी interesting है, ठीक है, तो specific की बात हो रही है, तो यहाँ पे option C सही होगा, the is the correct answer, ठीक है, चलिए, चलते हैं अपने next question, fifth question पे, fifth है आपका, शरी नगर is situated to, dash north of India, बहुत important question है, ध्यान से इ explain करता हूँ, देखे, जितनी भी आपकी direction होती है, जितनी भी आपकी direction होती है, east, west, north, south, उससे पहले हम the का इस्तमाल करते हैं, यह आपका एक rule है, इसे note कर लीजे, ठीक है, अब एक rule यहाँ पे और होता है, कि जब हम कहें, north India, north India, या हम कहें south India, यानि कि direction के साथ, जब हम कि आपका the का use नहीं होगा, ठीक है, वहाँ पे कोई article का इस्तमाल नहीं किया जाएगा, समझवाया, अगर सरफ direction है, तो the का इस्तमाल होगा, और अगर आपका कोई place उसके साथ add कर दिया जाए, तो the का इस्तमाल नहीं होगा, एक rule और है, वो rule यह कहता है, कि जब हम कहते है, north India नौर्थ इंडिया, तब तो कुछ इस्तमाल नहीं होगा, कोई article यूज नहीं होगा, लेकिन जब हम कहते है, north of India, ठीक है, जब off करके हम लिखते हैं, तो वहाँ पे क्या इस्तमाल होगा, वहाँ पे the का इस्तमाल किया जाएगा, श्री नगर is situated to the north of India, अगर यहाँ पे होता सरफ north India, तो हम the का इस्तमाल नहीं करते, अगर यहाँ पे होता northern India, तो हम the का इस्तमाल नहीं करते, सरफ दो ही condition में होगा, या तो सरफ आपको direction दी हो, या फिर off करके दिया हो, ठीक है, ध्यान रखना इसको, चलिए, तो यहाँ पे जो correct answer है, वह आपका option B, चलते हैं अपने next question, sixth question, sixth है आपका dash breakfast is ready for us, breakfast से पहले बताना है कि आपको क्या आएगा, option A, the, N या फिर कोई article नहीं आएगा, तो इसका भी एक rule है, इसका rule यह कहता है कि जितने भी आपके, जो आपका breakfast हो गया, lunch हो गया, dinner हो गया, उससे पहले अगर आपको article यूज करना है, तो आप कोई भी article यूज नहीं करेंगे, यही आपका rule है, ठीक है, अब देख लीजे जरा इस rule को अच्छे से, यह rule यह कहता है, dinner, breakfast, lunch, supper, tea, etc, इससे पहले कोई article यूज नहीं होगा, तो यहाँ पे option D सही है, no article, breakfast is ready for us, simple सा sentence है, कोई article यूज नहीं होगा, ठीक है, चलिए, चलते हैं अपने next question, 7th question पे, इसी से मिलता जुलता question है, थोड़ा सा practice के लिए, मैंने आपके लिए add किया है, dinner was not properly served, यहाँ पे बताना है, क्या article आएगा, कोई article नहीं आएगा, previous question में मैंने आपको बताया है, ठीक है, तो D यहाँ पे सही है, dinner was not properly served, कोई article यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है, च होकी से पहले क्या आएगा, होकी क्या है, एक तरह का game है, और अगर कोई game आता है, और उससे पहले कोई article यूज करना है, तो कौन सा article यूज होगा, कोई भी article यूज नहीं होगा, क्यों, यही आपका एक rule है, इस rule को देख लीजे, कि football, cricket, hockey, polo, tennis, baseball, volleyball, कोई भी game का नाम आज जाए, उससे पहले आपको कोई article यूज नहीं करना है, no article will be used, ठीक है, तो यहाँ पे सही answer है, D, यह जितने भी rules मैं आपको बता रहा हूँ, यह आपके no article वाले हैं, ठीक है, जैसे मैंने बताया ना, जैसे आपका maths है, इसी तरीके से आपका English है, जितना आप practice करोगे, उतन ठीक है, चलते हैं, उतने next question, 9th question पर, 9th देखिए, these pencil cost 1 rupee dash dozen, दुबारा पढ़िए sentence को एक बार, these pencil cost 1 rupee dash dozen, तो आपको नहीं लगता कि यहाँ पर होना चाहिए, per dozen, per dozen, तो per की जहाँ पर बात आती है, तो मैंने आपको बताया था, a और n, कैसे हैं हमारे article, यह singular countable noun है, per का मतलब, a और n का मतलब हमारा one ही होता है, per का मतलब भी क्या होता है, one होता है, तो अब देख लिजे, dozen के हिसाब से डर की sound आ रही है, और डर है तो क्या आएगा यहाँ पर, a आएगा, these pencil cost 1 rupee, a dozen, ठीक है, समझ में आया, a का मतलब one होता है, और पर का मतलब भी one ही होता ह है, ठीक है, चलिए, चलते हैं, अब अपने next question, 10th question पर, उससे पहले आपके लिए एक जरूरी बात, जो भी मेरे channel पर new है, आप मुझे अपना नाम इस number पर message कर देना, हम आपको अपने broadcast channel से जोड़ देंगे, ता कि KVS की कोई भी information आती है, आपको दी जा सके, और प्लीज, आप like, share और comment करके तो मुझे जरूर बताया करो, ठीक है, चलो, 10th question है आपका, get me dash kilo of ice cream from dash nearest grocer, दुबार पढ़ ये sentence को, get me dash kilo of ice cream from dash nearest grocer, तो देखे, यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे कौन से डिगरी है, यहाँ पे superlative डिगरी है, और अगर superlative है तो यहाँ यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे द ही आएगा, अब यहाँ पे देखना है हमें, यहाँ पे क्या आता है, first में, get me dash kilo of ice cream, यहाँ पे एक kilo की बात हो रही है, यहाँ पे dash kilo grams नहीं बोला, यहाँ पे बोला है, सरफ एक kilo लिखा हुआ है, तो इसका मतलब एक की ही बात हो रह scream from the nearest grocer a और the a और the कहां है option d में है तो 10th का सही answer है option d ठीक है चलते है अपने next question 11th question पर 11th है आपका dash cancer is a dangerous disease dash cancer is a dangerous disease देखे मैं sentence को आपको कई बार read करने के लिए कहता हूँ उसका कारण ये है कि कई बार हम sentence को बार बार पढ़ते हैं तो हमें answer खुद ही आने लगता है क्योंकि कही ना कहीं हमने ये sentence पढ़ा होगा अब देखिए rule ये कहता है कि जितनी भी आपकी important disease है जितनी भी आपकी disease है उससे पहले कोई भी article use नहीं होगा ठीक है आपने यही sentence देखा होगा cancer is a dangerous disease कहीं पर आपने a cancer is a dangerous disease देखा है नहीं देखा होगा and देखा है नहीं देखा the cancer is a dangerous disease नहीं देखा होगा क्योंकि कोई भी article use नहीं होता है तो यहाँ पर option D सही है और rule भी आपका यहीं कहता है कि कोई भी article use नहीं किया जाएगा जैसे आप यह सारी disease देखिए, diabetes, typhoid, tuberculosis, malaria, influenza, fever, cancer, anemia यह सारी जो disease हैं, अगर इन से पहले कोई article के लिए option आता है, तो कोई article यहाँ पर use नहीं होगा ठीक है? चलो, चलते हैं अपने next question, 12th question पर 12th है आपका, हीरल thinks that this is quite dash cheap restaurant cheap restaurant, cheap restaurant, समझ गए होगे आप, यहाँ पर adjective है, यहाँ पर आपका noun है, adjective plus noun है, उससे पहले ए और एन का use होगा, अब देखिए, cheap है, चर, चर की sound है, क्या है आपका एक consonant, और अगर consonant है, तो क्या use होगा, जाहिर सी बात है, ए ही इस्तमाल होगा, हीरल thinks that this is quite a cheap restaurant, समझ में आया? चल आपने next question, 13 question पर, 13 आपका, dash gold is a precious material, dash gold is a precious material, तो gold क्या है आपका, gold आपका एक noun है, लेकिन कैसा noun है, एक आपका uncountable noun है, ठीक है, और अगर uncountable noun है, तो यहाँ पर a और n का तो इस्तमाल नहीं होगा, क्योंकि यह किस के साथ इस्तमाल होते हैं, singular countable noun के साथ इस्तमाल होते हैं तो यहाँ पर क्या इस्तमाल होगा, यहाँ पर कोई article यूज नहीं होगा, क्योंकि जितने भी आपके material noun होते हैं, material जैसे होगे आपके gold, silver, copper, इन से पहले कोई article आपको यूज नहीं करना है, gold is a precious material, यही sentence सही है, no article will be used, ठीक है, तो 13 का D answer सही है, ठीक है, चलिए, जितने भ कोई article यूज नहीं होता है, 14 कोशन देखिए, बहुत important कोशन है, जरा सा सा चेंज है, और answer चेंज हो जाएगा, dash gold of Nepal is very cheap, अब मैंने gold नहीं बोला, मैंने बोला है, gold of Nepal, gold of Nepal, मैंने specific कर दिया, और अगर specific किया है, तो क्या इस्तमाल होगा, जाहिर सी बात है, the का इस्तमाल किय जाएगा, ठीक है, the gold of Nepal is very cheap, ठीक है, the gold of America is very cheap, the gold of Japan is very cheap, जो भी अगर आपको थोड़ा सा extra information मिलती है, अगर definite चीज होए वहाँ पे, तो अब दव का इस्तमाल करेंगे, ठीक है, और अगर मैं कहता, gold is very cheap, तो सरफ gold ही रहता, उससे पहले हम कोई article यूज नहीं करते, ठीक है चलते हैं अपने last question, 15th question पे, बड़ा simple सा question है, और important भी है, क्योंकि मैंने आपको इसका rule बताया भी था, और एक exam में पूछा भी गया है, dash piano is a musical instrument, ठीक है, piano is a musical instrument, क्या article हो गए हाँ पे, तो मैंने आपको बताया था, जितने भी आपके musical instrument होते हैं, उससे पहले हम क्या use करते हैं, the का इस्तमाल करते हैं, the piano is a musical instrument, ठीक है, जितने भी आपके musical instrument है, देख लीजे, guitar हो गए आपका, ठीक है, तबला, harmonium, piano, ढोलक, violin, trumpet, जितने भी आपके musical instrument हैं, उससे पहले आप the article का use करेंगे, ठीक है, तो यह थे थे आपके total 15 questions, I hope सभी को अच्छे से समझ में आए हों ठीक है, चलिके, thank you so much guys